Dear student, we have to discuss about the great leap of the private kindergarten. हम बात कर रहे थे कि जब बिग सिटीज़ के अंदर हमारा एक रेवोल्यूशन आया, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बनी, उसके बढ़ने की वजह से, प्रोसेस करने की वजह से क्या हुआ कि हमारे जो बड़े सिटीज़ थे उनके ऊपर लोड बढ़ गया। उस लोड बढ़ने से क्या क्या हुआ, अब जो हमारे किंडरगार्टन्स थे उनके ऊपर भी प्रेशर डेवलप हो गया और to meet the demand of the public. उसकी मैं आपको मिसाल देना चाहूँगा कि एक सिटी है, एक सिटी है, मैं नाम नाम हम यूज़ नहीं करते नॉर्मली, कोई बिग सिटी है, उसकी एक प्लानिंग हुई हुई है कि यहाँ पे एक्सपेक्टेड, अब वो देखें एक बच्चे की फिक्स कर दी थी चाइना ने के अंदर, अब उसके मुताबिक उनके ख्याल में इसकी आबादी इतनी है, यहाँ पे एक्सपेक्टेड बच्चे को बर्थ रेट इतना होगा और किंडरगार्टन में पहुँचने के लिए इतनी हमें तादाद चाहिए होगी। उसका प्लान हो गया, उसके मुताबिक पॉलिसी बन गई, उसके मुताबिक चीज़ें डेवलप हो गई। अब अदर साइड में क्या हुआ, माइग्रेंट जो है वो शिफ्ट होकर आ गए और वो प्लानिंग का हिस्सा नहीं थे। उसकी वजह से किंडरगार्टन पर प्रेशर डेवलप हो गई और उसको वो डिमांड जो आ गई कि फ़र्ज़ करें कि हमने तो बनाया था सौ बच्चों का और हमारा प्लान था कि ये दो हज़ार नौ और दस के अंदर या दो हज़ार दस और ग्यारह के अंदर एक सौ बच्चा होगा और एक सौ बच्चे की नीड को कैटर करने के लिए हमने किंडरगार्टन का प्लान बनाया था। अब बच्चे वहाँ पे आ गए एक सौ बीस या you can say एक सौ तीस। अब एक सौ तीस की डिमांड को पूरा करने के लिए प्रेशर किस पे डेवलप हो गया, किंडरगार्टन सेंटर्स के ऊपर डेवलप हो गया। अब उससे क्या हो गया कि इन टर्न हमारे पास जो उसकी रिफॉर्म्स थी वो भी सामने आ गई, उसकी जो क्यूरीज थी और उसका क्रिटिसिज्म फ्रॉम the, अब जो उसके ऊपर एजुकेटर्स के ऊपर, एजुकेटर की तरफ से, स्कॉलर्स की तरफ से जो क्रिटिसिज्म आना शुरू हो गया, पेरेंट्स की तरफ से जो क्रिटिसिज्म आना शुरू हो गया, वो आया ऑन क्वालिटी। और वो क्वालिटी पे क्यों आया? इस वजह से कि वहाँ पे क्वांटिटी इन्हांस कर गई, वो जो बैलेंस से था वो मुश्किल हो गया। अब उसके लिए जो कंट्रोल करना था वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो गया और एक यूँ समझ लें कि इतना गैप क्रिएट हो गया जो एस्टिमेटेड नहीं था।
अब ये जो high population of the young families थी and the children led to the high demand for the kindergarten. दूसरी बात यह है कि आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्टर ये है कि इंडस्ट्री के अंदर जो लेबर काम करती है वो आमतौर पे यंग होती है, मिडल एज या बूढ़े लोग तो नहीं काम कर सकते। अब जब वहाँ पे इंडस्ट्री के अंदर काम करने वाले यंग लोग सबसे ज़्यादा माइग्रेंट हो, यानी आप यूँ समझे देखें कि अदर सिटी से माइग्रेंट हो के जो आने वाले थे वो यंग लोग थे। अब ये जो यंग फैमिलीज थी, लाजमी बात है कि इनको बच्चे की जो इजाज़त थी, एक बच्चे की इजाज़त थी, इनके बच्चे पैदा होने थे। अब उनके बच्चे होने की वजह से जो डिमांड थी वो किंडरगार्टन की बढ़ गई। तो क्या करना पड़ा, कौन से चैलेंजेस को फेस करना पड़ा? लोकल गवर्नमेंट को भी फेस करना पड़ा, एजुकेशन अथॉरिटीज़ को फेस करना पड़ा और एनजीओ को फेस करना पड़ा। और फिर उसकी सबसे डिफ़िकल्ट जो थी वो सोर्स ऑफ फंडिंग था कि सोर्स ऑफ फंड को प्रॉपर ओवरसी नहीं किया जा सका। उसके मुताबिक जो प्रॉब्लम शुरू हो गया वो प्रॉब्लम ये शुरू हो गया कि अब उसकी क्वालिटी को भी कायम रखना है और क्वांटिटी को भी एड्रेस करना है। अब ये तो हो नहीं सकता कि आप किसी को जवाब तो दे नहीं सकते। भाई अब फ़र्ज़ करें कि यहाँ पे एक एरिया है, एक्स एरिया है या वाई एरिया है, यहाँ पे इंडस्ट्री लगी हुई है, लोग जॉब करने में यहाँ पे जो लोग रहते हैं, अब वो अपने बच्चे को छोड़ने के लिए आए, आप कहेंगे जी जाना ये हमारे पास तो स्पेस नहीं है, आप फलां सी एरिया में चले जाएँ, तो भाई वो सी एरिया में तो जॉब नहीं करते, वो तो यहाँ पे जॉब करते हैं। अब यहाँ पर जो डिमांड बढ़ी थी उस डिमांड के बढ़ने से उसकी क्वालिटी पर असरअंदाज हुआ और उस क्वालिटी के असरअंदाज होने के ऊपर जितने भी फिर एजुकेटर्स थे, जितने पेरेंट्स थे, उन्होंने उसको क्रिटिसाइज़ करना शुरू।